गर्ल्स एंड बॉयज, क्या हाल चाल आप सभी लोगों का? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग सही होंगे। sscgd कांस्टेबल का मेडिकल पास करने के बाद सबसे बड़ा सवाल जो आप लोगों के मन में चल रहा है वो यही है कि मुझे आखिर में पोस्ट कौन सी अलॉट की जाएगी, मुझे मेरे पसंद की पोस्ट मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो आपके इसी सवाल का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों देखिए, आपको आपके पसंद की पोस्ट मिलेगी या नहीं मिलेगी ये डिपेंड करता है तीन फैक्टर्स के ऊपर। सबसे पहला आपके मार्क्स, ठीक है, सेकंड फैक्टर वैकेंसी, और थर्ड फैक्टर जो है वो है आपकी सीनियरिटी के ऊपर, ठीक है। चलिए अब वन बाय वन इन तीनों के ऊपर भी हम एक बार बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मार्क्स के ऊपर, आपके नंबर के ऊपर। मान लो कट ऑफ फॉर एग्जांपल आपकी गई है 50 नंबर, ठीक है, आपके 4 नंबर ऊपर हैं 54, और आपने फर्स्ट प्रेफरेंस डाली है सीआईएसएफ, आपको सीआईएसएफ वहां पर नहीं मिलेगी क्योंकि नंबर आपके कम है। दूसरी आपको नहीं मिली, तीसरी नहीं मिली, और आपको 4 नंबर पर मिली बीएसएफ मिल गया सबसे लास्ट में जाकर, ठीक है, असम राइफल मिल गया आपको मान लो सबसे लास्ट में जाकर। तो पहला फैक्टर आपके नंबर के ऊपर, ठीक है। तो जो नंबर, ये जो नंबरों का खेल है ना, वो यहाँ पर आकर बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब जैसे मान लो मैं आपको कहता हूं कि यार अच्छी तैयारी करो, अच्छे नंबर आपके आने चाहिए, तो यहां पर जो खेल है ना वो एक एक नंबर का खेला खेला जाता है यहां पर, ठीक है। एक नंबर से आप सीआईएसएफ से गिरकर नीचे वाली पोस्ट पर आ जाओगे, पसंद आपकी सीआईएसएफ है बट वो एक नंबर आपको नीचे वाली पे ले आएगा, एक नंबर उससे भी नीचे वाली पे ले आएगा, ठीक है। सो कई बार पॉइंट्स में भी नंबर, एक एक नंबर के अंदर आप अपनी पसंद की जॉब से हाथ धो बैठते हो, ठीक है। इसलिए जिनके भी नंबर ऊपर हैं, 14 नंबर ऊपर हैं, 15 नंबर ऊपर हैं, 17 नंबर ऊपर है, 12 नंबर ऊपर है, उनको जो रिटर्न में उन्होंने मेहनत की है या उनको नॉर्मलाइजेशन का फायदा मिला, जो भी हुआ हो, उनका बेनिफिट अब उनको अपनी मनपसंद जो जॉब है उनको यहाँ पर जो है अचीव करने में, अपनी पाने में मदद करेगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं सेकंड जो आपका था वो था आपकी वैकेंसी के ऊपर। मान लो सीआईएसएफ है, ठीक है, आपके नंबर भी 14 नंबर ऊपर हैं इंडिविजुअल के, आपके अकेले के, ठीक है, और जो वैकेंसी है, मान लो सीआईएसएफ की वैकेंसी है 5, ठीक है, आपकी तरफ से आपके 14 नंबर ऊपर है, ठीक है, लेकिन उस समय में आपका जो 5 बच्चे जो आपसे ऊपर हैं जिनको लेना है, उनके नंबर आपसे पॉइंट्स में ही ऊपर हो, तो उनको वहां पर ले लिया जाएगा। तो डिपेंड करता है कि नंबर के साथ साथ एक लॉट ऑफ वैकेंसी भी होनी चाहिए कि आपके अगर 14 नंबर ऊपर हैं और आप उस 5 वैकेंसी की रेंज के अंदर आते हैं तो ही तो आपको नौकरी मिलेगी। सो सेकंड जो खेल खेला जाता है वो खेला जाता है वैकेंसी को भी देखकर। दो चीजें हो गई हैं, अब तीन चीजों, तीसरी चीज के ऊपर बात करते हैं सीनियरिटी बेस के ऊपर। आपके नंबर भी 14 है, ठीक है, मान लो फॉर एग्जांपल मैं कहता हूं 5 वैकेंसी है, 4 फिल हो गई हैं, एक वैकेंसी बची है आपके फोर्टीन नंबर है या पंद्रह नंबर है और एक दूसरा कैंडिडेट है उसके भी यहाँ पर पंद्रह नंबर हैं, ठीक है। सो दोनों के पंद्रह पंद्रह नंबर हैं। अब जॉब आपको भी मनपसंद चाहिए, उसको भी मनपसंद चाहिए, तो डिसाइड कौन करेगा कि आप में से पंद्रह में से कौन इधर उधर जाएगा? तो जो आपकी एज है, ठीक है, आपसे सीनियर कौन है उसको वहां पर क्या है प्रायोरिटी दे दी जाएगी। आपका नंबर एक स्टेप पीछे लेके आप कहां पर आ गए, सेकंड नंबर पर आप आ गए। आपने मान लो सीआरपीएफ डाला है तो आपको सीआरपीएफ वहां पर जो है वो अलॉट कर दी जाएगी, ठीक है। सो यहां पर सारी ये तीन फैक्टर हैं जो मेन प्ले करते हैं आपको आपकी जॉब दिलवाने के लिए। नंबर बहुत अच्छे हैं, वैकेंसी नहीं है, नंबर बहुत अच्छे हैं, गरारी अड़ गई आपकी सेम नंबर्स की, वहां पर कोई सीनियर आपसे ज्यादा बाजी मार ले गया, या फिर आपके नंबर ही कम है जहां पर आपके जो है कि आपको क्या नहीं हुआ, आपके ड्रीम जॉब नहीं मिली, ठीक है। अब बात करते हैं अगर ड्रीम जॉब नहीं मिली तो क्या करना चाहिए। बहुत सारे बच्चों का सवाल है, मुझे तो जाना है सीआईएसएफ के अंदर, बीएसएफ I don't like, मैं नहीं जाऊंगा, ठीक है। फोर्स है, नौकरी है, सैलरी है, सब कुछ है, बट मुझे पर्सनली पसंद नहीं है। तो देखिए यहां पर आपका जो माइंड सेट होना चाहिए ना, वो होना चाहिए कि आपको यह देखना चाहिए कि मुझे जॉब चाहिए या मुझे ड्रीम जॉब चाहिए, ठीक है। देखिए ड्रीम जॉब अगर आपको चाहिए ना तो आपको हार्ड वर्क एक्सट्रीम लेवल का करना पड़ेगा। जो स्टूडेंट्स है जिनके सत्रह सत्रह पंद्रह पंद्रह नंबर ऊपर है, उस लेवल का अगर आप हार्ड वर्क करके चलते हैं तो आपको ड्रीम जॉब इसी टाइम पर भी मिल जाएगी, ठीक है। बट आपका नंबर चार नंबर ऊपर है, पांच नंबर ऊपर है और आप, आप सोच रहे हो कि मुझे एसएसएफ मिल जाए, मुझे सीआईएसएफ मिल जाए, तो इट्स नॉट पॉसिबल, ठीक है। सो अगर आपको वो कहते हैं ना, अगर एक्सट्रीम अगर आपको पहुंचना है तो उसके लिए मेहनत भी एक्सट्रीम लेवल की होनी चाहिए, ठीक है। अगर आप वो दोनों चीजें डिजर्व करते हैं तो आपको जॉब मिलेगी, लेकिन अगर आपके मार्क्स कम हैं, मान लो पांच नंबर हैं, छह नंबर हैं, चार नंबर हैं, तो उस समय में आपकी जो मेंटेलिटी या आपका जो माइंडसेट होना चाहिए वो होना चाहिए कि टू ग्रैब द जॉब, आपको जॉब लेनी है सबसे पहले, ठीक है। जैसे ही आप जॉब लेंगे आपकी ज्वाइनिंग प्रोसेस स्टार्ट होगा, आपकी ट्रेनिंग प्रोसेस स्टार्ट होगा, इतने में नेक्स्ट वैकेंसी जो है वो आपकी आ जाएगी और नेक्स्ट वैकेंसी के अंदर आप अपीयर होइए, बहुत अच्छी मेहनत कीजिए, मार्क्स को एक्सट्रीम लेवल तक आप अपना लेकर जाइए और जैसे ही वहां पर आपको आपकी ड्रीम जॉब मिलती है then quit that previous job and, uh, जो, uh, ज्वाइन कर लेना अपनी न्यू जॉब को अंदर, ठीक है। सो जो भी ये सोच रहे हैं कि मुझे तो ड्रीम जॉब चाहिए, मुझे वो वाली जॉब नहीं चाहिए, I don't like, uh, some other forces, I just only, uh, like कि आपकी मुझे सीआईएसएफ चाहिए या मुझे सिर्फ ओनली, uh, सीआरपीएफ चाहिए, सो उनके लिए यहाँ पर अपने माइंडसेट को चेंज करने की जरूरत है, क्योंकि न्यू न्यू पॉलिसी जो यहाँ पर इंट्रोड्यूस की जा रही है उसके बेस पर मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आपको जॉब यहाँ पर मिले।
ड्रीम जॉब के लिए आप मेहनत कीजिए, ड्रीम जॉब के लिए आप उस लेवल पर पहुंचिए और फिर अपनी ड्रीम जॉब को लेने के बाद इस जॉब को आप क्विट कर देना, ठीक है। ये तो होगा आपका एक पूरी रणनीति यहाँ पर, ठीक है। अब जिन भी बच्चों के बात करते हैं कितने नंबर वालों को क्या पोस्ट मिल सकती है, तो देखिए सीआईएसएफ की डिमांड्स बहुत ज़्यादा रहती है, तो उसकी एक्सट्रीम आपकी जाने वाली है, ठीक है। तो जिन भी बच्चों के नंबर ये चौदह पंद्रह वाले या सोलह वाले जितने भी हैं, ये सीआईएसएफ की तरफ भागेंगे सारे के सारे, ठीक है। तो वहां पर आपकी जो है जो कम नंबर वाले होंगे उनका नंबर पड़ने की संभावना कम है। सो जैसे जैसे आप नीचे बीएसएफ तक आते जाओगे, आईटीबीपी की तरफ आओगे, आसाम राइफल्स की तरफ आओगे, तो वहां पर आपके चांसेज हैं जिनके भी नंबर पाँच छः के बीच के हैं वो वहां पर उनको वो वाली जो जॉब है वो मिल जाएगी, ठीक है। बाकी नौकरी सबको मिलेगी, बट मुद्दा वही है ड्रीम जॉब और एक अलॉटेड जॉब, बस यही मुद्दा है, ठीक है ना। सो जिनके भी नंबर चार पाँच छः के रेंज में उनको जो आपकी पोस्ट के अकॉर्डिंग, अगर आपने सबसे पहले बीएसएफ ही डाल दी पहले नंबर पे तो वो तो आपको वैसे भी मिल जाएगी पाँच छः नंबर के ऊपर, ठीक है। सो ऐसे में जो आपकी सीआईएसएफ हो गई या और जो क्रीमी आपकी जॉब्स हो गई हैं, जहां पर अट्रैक्शन ज़्यादा होता है, जहां पर क्राउड ज़्यादा होता है, वहां पर तो जो दस से ऊपर वाले हैं, आपके नौ से ऊपर वाले हैं, उन्हीं का ही नंबर आने के चांसेज है पूरे पूरे। जो पाँच से छः की रेंज में वो जो बाकी बच जाती है उनको उनके जो भी मार्क्स के अकॉर्डिंग अलॉट यहाँ पर कर दी जाएंगे, ठीक है। बट आप हार्डवर्क कीजिए, अगर आपके ड्रीम जॉब कोई और है तो उसके लिए आप मेहनत कीजिए, बट जॉब आपको यहाँ पर जरूर मिलेगी। और जिनके भी नंबर चार नंबर के करीब हैं, तीन नंबर के करीब है, उनको जो सबसे लास्ट में जो कट ऑफ जाएगी, जहां पर बहुत कम क्राउड होता है, वही उनको अलॉट की जाएगी, ठीक है। बाकी आप जो उनकी डिमांड ज़्यादा है वो सबसे ऊपर, उसके बाद सेकंड डिमांड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, फिर फिफ्थ, फिर सिक्स्थ, और जिसकी डिमांड सबसे कम रहेगी वहां पर आपको जो अगर आपके नंबर तीन से चार है वहां डाला जाएगा। पाँच से छः है तो आपको बीएसएफ मिल सकता है, आसाम राइफल्स आप ले सकते हो आप, ठीक है। और जो आपकी अदर अगर आपने डाली है प्रायोरिटीज में वो भी आपको मिल जाएंगी, बट अगर आपने टॉप मोस्ट डाली है सीआईएसएफ वगैरह तो उसके लिए आपको टेन प्लस जाना ही जाना पड़ेगा, ठीक है। सो ये कंप्लीट आपके सामने था कि कितने नंबर पर क्या क्या पोस्ट आपको मिल सकती हैं, क्या क्या फैक्टर्स होते हैं। ऐसी ही एक और वीडियो आपके लिए मैं लेकर आऊँगा जिसके अंदर आपको बहुत सारी लॉट्स ऑफ इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। सो फिलहाल के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स के अंदर अपने सुझाव देना आप बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। नमस्कार एंड बेस्ट ऑफ लक आप सभी को आने वाले इवेंट्स के लिए।